ठीक है। जी।
हाँ, तो गुलशन, मैं आपसे ये कह रही थी कि आपको क्या लगता है कि अगर सिर्फ अकेले शिव के हाथ में होता तो क्या वो रोक लेता? वो अपने गैंग के साथ प्रेशर की वजह से उसने ये फैसला लिया।
वो उन्होंने प्रेशर के वजह से नहीं, वो सब गैंग का हिस्सा ही था। जैसे उन्होंने ये चीजें देखा है, वो साफ साफ दिख रहा था कि प्लान किया था। उन्होंने बोला था कि ये किसके वजह से चिढ़ेगी, Priyanka gandhi जी का नाम लोगे तो चिढ़ेंगी, दीदी दीदी क्यों कर रहे हैं आप, तो एक रिस्पेक्टेड लीडर हैं जो, उनका नाम ऐसे कैसे कर रहे हो, उछाल रहे हो आप गेम में, तो बुरा नहीं लगेगा क्या? तो वो चीज है।
हम्म।
और उन्होंने रोकने की कोशिश भी की है, बहुत बार रोकने की कोशिश की है, फिर भी वो किए जा रहे, किए जा रहा, किए जा रहे, पूरा ग्रुप और सबके सभी चढ़े जा रहे थे। हैं ये बताओ आ, क्या कहते हैं, उन बहन ने अगर बोला है ये क्या कर रहे थे, क्या कौन क्या का डायलॉग मार रहा है कि गाड़ देंगे, है कहाँ से कहाँ से ये बोल रहे थे, कहाँ से क्या कहाँ गाड़ देंगे पता भी नहीं लगने का, मतलब क्या खुलेआम धमकी दी जा रही है कि गाड़ देंगे कहाँ पता भी नहीं चलने का। है एक बार शिव बोलता है, क्या बोलता है कि हम कहाँ कहाँ उड़ा अ, गाड़ देते हैं किसी को पता भी नहीं चलता। ये क्या धमकी जा रही है, दी जा रही है? ये तो साफ साफ गेम में धमकी दी जा रही है।
हम्म।
उस चीज को नहीं बोला जा रहा है।
हम्म।
और अगर थोड़ा सा ये हो गया तो उस पे इतना मतलब पूरा घर चढ़ के बैठ गया, चढ़ने लग गया।
आ, लेकिन क्या आप ये मानते हैं कि जो घर वालों को मौका चाहिए था वो अर्चना ने दे दिया?
क्योंकि टॉर्चर इतना किया, वो तो चाहते थे ना, तभी तो उन्होंने प्लान करके किया। क्योंकि वो चाहते थे, वो इसलिए ही तो आए थे, क्योंकि बात ही जब वो कर ही रहे इस वजह से थे, उन्हें मौका चाहिए था, तो वो मौका मिला उन्हें। और वो मौका बन, बना उन्होंने बनाया ही है। वो हुआ नहीं है, वो बनाया है, मौका क्रिएट किया गया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जी।
लेकिन मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि अगर हम कहते हैं कि शिव ने इंस्टिगेट किया, तो कई मौकों पर देखा गया है कि अर्चना भी जो है फाइट को करती है, जैसे अब्दू की कैप्टेंसी में भी हुआ था। उसने बोला ये निमृत के नाम से चिढ़ेगा, तो उसको निमृत निमृत के नाम से चिढ़ाती हुई भी वो नजर आई थी। तो यहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको ये लगता है कि अर्चना भी ऐसा ही करती थी।
हाँ, क्या तुम्हारे बोलिएगा।
यहाँ पर कुछ लोग हैं, उनका ये कहना है कि अर्चना भी ऐसा ही करती थी। उसको पता था कि अब्दू निमृत के नाम से चिढ़ेगा, तो कैप्टेंसी में अर्चना जानबूझकर निमृत निमृत करती थी ना अब्दू के सामने। तो लोगों का ये कहना है कि अर्चना भी तो।
जी फर्क है, फर्क है,
हाँ, वही बताइए।
फर्क है ना, फर्क। एक आप कंटेस्टेंट के आपस में बात कर रहे हो, तुम आपस में नॉर्मल इंसानों में आपस की बात कर रहे हो। एक रिस्पेक्टेड है कोई, किसके बारे में बात कर रहे हो आप, वो उनसे कंपेयर नहीं किया जा सकता है। तो वो चीज बहुत अलग है। आप हम नॉर्मल इंसान के बारे में नहीं कर सकते हम। वो एक, आप जिसके बात कर रहे हो वो बहुत बड़े, मतलब बड़े लेवल पे रिस्पेक्टेड पर्सन है, तो उनकी ऐसे नहीं कर सकते हो। तो ये है गलत।
हम्म।
चीजें।
आपको लगता है कि
हाँ, आप अगर वैसे करते तो वो गलत नहीं था कि हाँ अगर आपस में बात करते, आपस में तुम उसको बोलते, घर के बारे में बोल देते, मेरे मम्मी पापा के बारे में बोलते तुम, वो वो अगर बोलते तो मम्मी पापा के बारे में बोलो ना। तुम्हें कौन मना कर रहा है? मम्मी पापा को बोल दो, तुम घर में बोल दो, अपने दोस्त बाहर को किसी को बोल दो। तुम ये क्या बोल रहे हो? तुम रिस्पेक्टेड पर्सन के बारे में बोला जा रहा है, वो तो साफ चीज गलत है ना चीजें।
आपको लगता है कि अर्चना की कोई भी या कुछ ऐसा कदम जो उसके इस एलिमिनेशन को रोक सकता था, कुछ ऐसा था जो वो करना चाहिए था जो उसने नहीं किया?
ये वाले जो अभी मतलब हुआ है ना जिसमें, उसमें क्या उन्होंने बहुत कोशिश की है, कितना मतलब कितना रोई है, कितना हाथ जोड़ी, माफी मांगी है, वो सबके पास जाके बोली थी, कोई सुनने को रेडी नहीं है।
हाँ, आज
वो तो साफ साफ दिखा रहे थे बस, भाई मजा आ गया उनके तो, वो सबके सब ऐसे खुश हो गए जैसे बस इनको आजादी मिल गई इन्हें। क्योंकि है ना प्रॉब्लम इन्हें कि भाई मौका इनके हाथ से जो इन्हें वो हो रहा था ना, इन्हें परेशानी दिक्कत आ रही थी, जल जल रहे थे, तो जब जलता है ना इंसान तो वो ऐसे ही करता है। जब दिख रहा था भैया तो वो बस उन्हें खुशी मिल गई एकदम से। तभी तो उन्होंने एक बार भी नहीं सोचा, वरना तो कितनी बार क्या हुआ, शालीन को किया गया कि नॉमिनेट, सबने सपोर्ट किया ना फिर भी वो है, वो भी हुआ था, गोरी ने भी तो ए, कर दिया था ना डंबल वंबल करके, तब भी हुआ ना, कुछ हुआ नहीं ना। तब भी वो सारी खाली पनिशमेंट मांगे मिल मिली थी, तो पनिशमेंट मिल जाती, बात होती तो पनिशमेंट कर दी जाती अगर ऐसा हुआ था। और लड़ाई को था पिछले सीजन में देख लो आप, पिछले सीजन में तो हाथापाई भी हो गई है। पिछले सीजन में तो हाथ हाथ उठ भी गया था।
उमर रियाज को निकाला गया था।
हाँ और वो वो नहीं, सिद्धार्थ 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 ने और आसिम की लड़ाई हुई थी।
हाँ, आसिफ।
हाँ उसमें धक्का वक्का सब हुआ था, अच्छे से हुई था उसमें। है पर इसमें तो बहन ने कोई हाथापाई नहीं की है, आप देख सकते हो, बार बार देख सकते हो, ध्यान से देख सकते हो, हाथापाई नहीं की है। सिर्फ वो शिव जा रहा था आगे तो उसको रोका गया है, सिर्फ वो रोका है क्योंकि वो चढ़ा हुआ था सिर्फ मुंह के ऊपर ऐसे।
अच्छा।
तो आप अगर आप अगर उसके सामने कोई भी रहेगा इंसान, किसी के सामने भी, तो बंदा चढ़े करेगा नहीं, या तो हाथ यहाँ जाएगा हटाने के लिए या सीधा जाएगा, तो उसका हाथ सीधा यहाँ पे गया है, तो बस रोकने के लिए तो रुक जा, तो वो रुकने के लिए करा था तो, बट वो रुकने का नहीं, वो सीधा और चढ़ा था, तो उस चक्कर में वो और कर दिया, और वो उस पर रिएक्ट कर रहे सबके सब। तो ऐसा प्रेशर डाल दिया है पूरा, वो सबने क्रिएट ऐसे प्रेशर कर दिया कि बस बढ़ा दी लड़ाई, वो कर दी लड़ाई। पर मेरी मानना मानने तो यह है कि बिल्कुल नहीं, उन्होंने हाथ नहीं उठाया है।
बिग बॉस ने जब
मेरा मानना यह है, आप चेक कर सकते हो, जो भी ध्यान से देख सकते हैं।
अच्छा, बिग बॉस ने अर्चना को जब भेजा कन्फेशन रूम में तो कहा कि जाके आप शिव से बात कर लो।
जी।
इसके बाद अर्चना ने बात बात की, उसके बाद बिग बॉस ने बोला कि हमने आपको भेजा था कन्फेशन रूम में शिव से बात करने के लिए।
हाँ।
इसके बाद ये बात सामने आई कि बिग बॉस ने कहा कि कई बार आपका गुरूर जो है ना वो आपसे वो काम कराता ही नहीं, तो कहीं ना कहीं वो अर्चना को ये बोल रहे थे कि आपको भेजा माफ़ी मांगने के लिए था, आप अपने आप को जस्टिफाई क्यों कर रही है?
जी।
क्योंकि वहाँ से बैठ के सौंदर्या भी चिल्ला रही थी कि अर्चना ये मत कर, अभी सिर्फ़ माफ़ी मांग ले, क्योंकि अर्चना ने जब ये किया तो प्रियंका और सौंदर्या का एक ही था कि अर्चना तुम माफ़ी मांग के शिव को मना। अंकित ने ये भी बोला कि देख ये डिसीज़न अब शिव के हाथ में ही देंगे। तो उसको आपको लगता है कि जाते साथ अगर वो माफ़ी मांग लेती, जस्टिफिकेशन नहीं करती, पहले माफ़ी मांग लेती, तो शायद शिव उस समय पिघल जाता।
ये नेचुरल बंदा जो भी रहता है वो कोई ऐसा नहीं करेगा। अगर वो नेचुरल बंदी है, वो जो भी होता है वो सीधा बोलती है। और आपने देखा भी होगा ये सीजन का इतने दिन हो गए हैं, आप देख भी रहे होगे कि उसमें कोई बनावटीपन या कुछ ऐसा नहीं दिख रहा है कि हाँ कि कुछ बनावटीपन कर रही है या वैसे कर रहे हैं। तो ऑफकोर्स नेचुरल चीज है। अगर आप कोई भी किसी से नाराज हो गए या लड़ाई होएगी या अ, म- करने जाओगे, माफी मांगने जाओगे, तो एक सेकंड डायरेक्ट आप नहीं बोल पाओगे, चाहे कोई भी होगा। आप थोड़ा सा कुछ तो बोलोगे, मुँह से कुछ बोलोगे, बात करोगे, फिर उसके बाद हाँ थोड़ा सा रहेगा, बात करेंगे। तो उन्होंने ऐसा करा, तो वो कर रही थी, फिर उसके बाद बात भी कर रही थी। फिर बिग बॉस ने बोला था कि आप मुझसे बात नहीं कीजिए, उनसे बात कीजिए। तो वो उससे बात भी कर रही थी और मना भी रही थी। तो ऑफकोर्स कोई सुनने को रेडी नहीं है तो क्या कर सकते हैं।
अर्चना को लेकिन अपनी पार्टी का नाम लेने से
वो बाहर भी मनाने आई थी, जब वो गे अंदर से निकली थी, जब बिग बॉस ने वो रूम में बुलाया था, उससे पहले भी आ, बोला था उन्होंने माफी मांगने के लिए जा रही थी, पर सबने अपना वो जाल बिछा बिछा लिया है, कोई जाने को दे रहा नहीं है।
हम्म हम्म।
ग्रुप है इतना तगड़ा बना लिया है कि जैसे बस एक ही है, बस उसको हटाना है, ये सोच के रखे है सबने।
आपको लगता है लेकिन प्रियंका को इतना अपना पार्टी, प्रियंका दीदी इनके नाम से क्यों परेशानी है?
जी अभी एक बात बताइए आप, वो ज्वाइन किया है, उनको आदर्श मानती है, उनको है रिस्पेक्ट करती है। अब आप रिस्पेक्ट करते हैं उनके, अगर आप ऐसे बोलोगे हैं आप उनके मतलब आप करना है तो आप आपस में कर सकते हो, घर वालों को बोल सकते हो, किसी को भी बोल सकते हो, बाकी आप ऐसे नहीं कर सकते हो। एक लीडर को नहीं बोल सकते हो कि आप लीडर को बड़े टेलीविजन पे आप टोंट मार रहे हो ली, लीडर के लिए। तो ये चीज गलत है, बहुत गलत है ये चीजें। ये इसका इन्होंने ये जो करके ये बहुत गलत बात करी है ये करके। अगर आपस में कुछ घर वालों के बोलते थे तो कोई बात नहीं थी। तो ये गलत है।
हम्म हम्म। देखो, बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनका ये कहना है कि अर्चना ने भी गौरी के लिए जब लड़ाई हुई थी तो उसने शब्दों का इस्तेमाल किया था कि वो वाली औरत है जो बैठी रहती है।
जी।
तो कहीं ना कहीं, और उसके बाद आज की जब लड़ाई शुरू हुई तो टिश्यू पेपर को लेकर उसने घुसाऊ शब्द का इस्तेमाल किया, तो शिव को ये बुरा लगा कि ये तू क्या बात बोल रही है, और इसलिए वो आगे आया।
वो टिश्यू पेपर पे सब चिपट गए थे और टिश्यू पेपर पे ऐसा नहीं है कि कुछ वैसे कुछ उन्होंने गलत कुछ बोला नहीं था उन्होंने। जैसा हम नॉर्मली रहता है आपस में बोलते हैं तो ये चीज बोलते हैं जब कभी भी होता है तो ऑफकोर्स गुस्सा आता है, तो ऐसी छोटी छोटी बात तो ही होती है, तो इसमें कोई गलत बात तो नहीं बोलती कि तुमने इसे रखो, ये करो ये करो। तो टिश्यू पेपर का कुछ ऐसा वो नहीं था। ठीक है, जो इस बात को लेके ये बात कर इस टॉपिक पे आ जाना चाहिए था, जो इतनी बड़ी बात लेके बैठ गए कि ऐसे प्रोवोक किया जा रहा है। अगर हाँ नेचुरल घर है, अब बिग बॉस में आए हो तो थोड़ा बहुत तो रहेगा। तू तो वो चलता है कि हाँ तू तड़ाक थोड़ा बहुत चलता है, मैं वो भी चलता है, बट ऐसा नहीं है ना कि आप आ, क्या कहते हैं बहुत ज्यादा बड़ी बात पहुंचो, बड़ी बात करो, ऐसा नहीं है। तो वो वो तो ये भी करते हैं, ऐसा नहीं है कि ये भी सब बोलते हैं, कितना क्या क्या बोलते हैं, सब बोलता है, हर कोई बोलता है वहां पर। तो उन्होंने कोई कुछ स्पेशल में कुछ ऐसी कुछ उल्टा इतना बहुत बड़ी बात तो कुछ ऐसा बात बोली नहीं है।
हम्म हम्म
तो ये है।
हम्म हम्म। तो आपको क्या लगता है कि अर्चना को क्या वापस वापस लगता है कि लेंगे, उम्मीद है आपको? क्योंकि अगर नहीं लेना होता तो शायद वो आ जाती, या फिर वीकेंड का वार का इंतजार हो रहा है।
अभी पता नहीं, अभी ये मैं तो बता नहीं सकता, अब तो मैं भी जैसा आप लोगों को देख आप लोग देख रहे हैं वैसे ही मैं भी देख रहा हूँ। बस उम्मी- उम्मीद है, भरोसा है कि बस वापस आ जाए, क्योंकि उन्होंने गलती नहीं की है। और पब्लिक को बहुत पब्लिक बहुत प्यार कर रही है पब्लिक को है। और उनके साथ ऐसा हुआ तो वो अच्छा नहीं है, अगर ऐसे निकलेंगी तो ये गलत है। उनके साथ इंसा ना इंसाफी होगी अगर निकलेंगी तो। तो उन्हें इसलिए बुला- बुलाना चाहिए वापस।
सौंदर्या ये बोलती हुई नजर आई कि शिव को बाहर जाके प्रॉब्लम होगी। तो आपको लगता है कि आपकी बहन जो है वो अगर कांग्रेस में है तो बाहर कुछ इन्फ्लुएंस करके शिव को प्रॉब्लम होगी, जिस तरीके के दावे सौंदर्या कर रही थी?
जी ऐसा कु, जी ऐसा कुछ नहीं, ये गलत चीज है, ये ऐसा होता है, ऐसा नहीं होता है कुछ भी। ये बोलने को क्या कुछ भी बोल देते हैं, ऐसा कुछ थोड़ी होता है। ऐसे तो आप ये देख लो, वो शिव क्या क्या बोल रहा था कि आ, बाहर होती तो गाड़ देते हैं, ये कर देते हैं, बहुत बोल लेते, सब बोल लेते हैं। तो ये होता है, ऐसा नहीं होता है कि कुछ बोलने बोलने से कुछ नहीं होता है। बहन ने तो कुछ ऐसा बोला नहीं था, आपने देखा होगा, बोला नहीं था उन्होंने कुछ भी ऐसा। तो दूसरा क्या बोल रहा है वो उससे फर्क नहीं पड़ता।
घर में आपको आज इस लड़ाई में ऐसा कोई लगा देखकर कि वो जानबूझकर लड़ाई को बढ़ाने की कोशिश कर रहा था शांत करने के लिए?
तो ये है। जी जी।
ऐसा देखकर आपको किसी को देख के चौंके आप?
जी सभी कर रहे थे पूरे घर में, हर कोई हर कोई कर रहा था बस, हर कोई मतलब कर रहा था, बस तो इनको छोड़ के सौंदर्य और अंकित और ये प्रियंका और ये गौतम, इनको छोड़ के बाकी सब।
गौरी।
कर रहे थे। हाँ, गोरी को छोड़ के, हाँ, बाकी सब कर रहे थे।
हम्म। टीना ने तो साइको वुमन भी बोला और बोला मुझे रात को सोने में भी डर लगता अगर वो रह जाती तो।
क्योंकि उनका साफ साफ दिख रहा था कि वो एक चांस भी नहीं, साफ साफ देख सकते हैं अगर कोई देख रहा हो बिग बॉस तो सबने ये देखा होगा और हर हर किसी को लग रहा होगा, दिख रहा है ये साफ कि गलती इनकी है, ग्रुप ग्रुपिज्म की पूरी गलती है। उन्होंने कैसे सबके सब चढ़ गए थे बिना रीजन के, बात किससे हो रही थी, सबके सब आ गए अपनी फुटेज दिखाने के लिए कि फुटेज लेने के लिए सबके सब आ गए। क्या पड़ी थी एकदम से, इतना हाइपर हो रहे थे सबके सब। तो ऑफ कोर्स सब फुटेज के लिए आए थे।
आपकी आपकी मम्मा का रिएक्शन क्या था?
मम्मी का रिएक्शन तो बस ये था, जैसे पता चला था सैड हो गई थी मम्मी, दुखी हो गई। और आज तो मम्मी रोई है क्योंकि मम- अच्छा नहीं लगा, मैं मेरे भी आँसू आ गए कि ऐसा गलत हुआ ये चीजें बहुत, मेरे को भी अच्छा नहीं लगा, मेरे को भी रोना आया कि यार जो है। और ये नहीं, दोस्त दोस्तों के फोन आ रहे हैं, वो भी कह रहे हैं भाई क्या हुआ क्या हुआ, रो रो रहे हैं सब। क्योंकि गलत चीज हुई है, बहुत गलत हुआ है, कितना माफी मांगी है फिर भी ऐसा किया है, ये चीज गलत थी। तो अच्छा नहीं लगा बस ये देखकर कि कि नाइंसाफी हुई है। अभी तक तो नाइंसाफी, आगे का पता नहीं।
आपके क्षेत्र के लोगों का क्या लगता है आपको, वो अर्चना के बारे में क्या सोचेंगे इसके बाद? क्योंकि अर्चना को हमेशा इस बात की चिंता थी कि जो क्षेत्र के लोग हैं उनके लिए अर्चना की इमेज हमेशा सही होनी चाहिए, इसलिए मैं पूछ रही हूँ।
क्षेत्र को क्षेत्र हमेशा सपोर्ट करेंगे क्योंकि स, उन्होंने कोई गलती नहीं की है, ये मेरा मानना है कि उन्होंने गलती नहीं की है। तो छे सबको दिख रहा है और टीवी पे साफ साफ दिख रहा है कि ये पूरा प्लान था और ऐसा नहीं किया उन्होंने, जानबूझ के नहीं किया। और उसके उन्होंने जानबूझ के नहीं किया है, फिर भी उन्होंने बहुत ज्यादा, इतनी हद से ज्यादा माफी भी मांगी है, सबसे गिड़गिड़ाई थी हाथ जोड़ के, सबसे माफी मांगी है। तो उसमें सबका सपोर्ट रहेगा क्योंकि सब स- जो पसंद कर, जो सच्चे मन से सो सब अच्छे से देखते हैं, मतलब जो जिसमें मतलब पार्शियलिटी नहीं करते हैं देखने वाले, वो सपोर्ट जरूर करेंगे।
हम्म हम्म। प्रियंका का इस पूरे मुद्दे पे एक अलग टेक था, वो अगले दिन रोती हुई भी नजर आई। उसके बाद जब साजिद आए तो उसने बोला कि अरे यार ये तो मैंने बात सोची नहीं कि शिव ने कुछ रिएक्ट नहीं किया तो ये सब कुछ क्या प्री प्लान था। तो प्रियंका को भी उसने कैप्टन नॉमिनेशन टास्क में सपोर्ट नहीं किया, लेकिन प्रियंका का यहाँ अलग ही वो था। तो आप इस पर क्या कहेंगे?
क्योंकि वो था ना कि लड़ाई देखो घर की बात है, वो तो घर में जैसे घर में होती है लड़ाई वड़ाई तो होती रहती है। तो आ, दोस्ती भी रहती है लड़ाई भी होती है, तो वो तो घर घर बन गया था, अभी घर बन गया तो दोस्ती होती है लड़ाई भी होती है। ये चीज होती है, लड़ाई दोस्ती, तू तू मैं मैं, ये सब होता ही है। ये हर घर में एक घर का है, तो वो भी बिग बॉस भी एक घर है, तो वो भी वहाँ पे भी तू तू मैं मैं होएगी, आपस में दोस्तों में लड़ाई होती है तो होएगी। तो है वो गेम है, आप कंटेस्टेंट आप वैसे तो नहीं हो, कंटेस्टेंट हो तो सब कॉम्पिटिटर्स है, तो ऑफकोर्स लड़ाई भी होगी आपस में है।
पर ये जो चीज हुई है वो कॉम्पिटिटर या कंटेस्टेंट के बिहाफ में नहीं है, ये एक अलग ही है कि आप टॉर्चर किया गया है। ये साफ सीधी बात बोलते हैं तो टॉर्चर बोलते हैं, ये इन्होंने ऐसा किया है, तो ये बहुत गलत है बस।
एक चीज जो मुझे पर्सनली लगी, मुझे ये लगा कि अर्चना इससे बेटर एग्जिट डिजर्व करती थी। और जिस तरीके से ये लोग कह रहे थे कि शिव तू बाहर आ जा, बाहर आ जा, मत रह वहां पे, मतलब वो उतना नहीं डिजर्व करती थी कि आप कम से कम कोई जा रहा है प्यार से तो उसको भेजो। वो कम से कम आप लोगों के बीच में ही रही थी ना। ये चीज मुझे भी बहुत बुरी लगी।
वो क्योंकि वो चाहते थे ना, वो उनका प्लान पहले से ही था। अगर आप और ऐसा रहता ना कि खाली सी वो होते कि हाँ वो हो गया, लड़ाई हो गई है, हो गई, वैसे होता, कुछ चीज असली होती ना, तो ऑफ कोर्स सबको बुरा लगता है। बट उन्होंने बनावटीपन है, वो साफ साफ सबके चेहरे पे, एक तो सब फेक है, सबके चेहरों पे अलग ही दिखता है कि फेक है हैं तो वो सब फेक दिख रहे थे उस टाइम पे,
हम्म हम्म।
तो दिख रहा था, तो उन्होंने इसलिए,
आपको क्यों लगता है कि ये लोग सब क्यों अर्चना से जल रहे थे? या एक रीजन, या तो अर्चना स्ट्रांग थी इसके लिए, या दूसरा रीजन कि वाकई में ये सब उससे परेशान हो गए थे।
क्योंकि बार बार सारे, जी ऑफ कोर्स स्ट्रोंग है। नहीं जी, ये स्ट्रोक है इस वजह से, क्योंकि बोलती भी थी बहन, बोलती भी थी, क्योंकि वो मुंह फटती, वो सीधा बोलती है, वो नहीं छुपाती नहीं करती है, वो नहीं देखती कि आप टेलीविजन पे, वो तो बोल देती है। हैं वो तो बोल देती है, उन्होंने बोला भी है कि मैं मैं अ, मेरा नाम हो रहा है तो है मैं यूं इस शो को मैं चला रही हूँ। तो वो उन्हें भी लग रहा है क्योंकि सबको दिख रहा है, ये चीज है, फैक्ट है कि अ, उन्हें वो देखने को मिल रहा था ये चीजें, तो उनको बस जलन यही हो गई है कि ये हो रहा है, हाँ फुटेज नहीं मिल रही है बस। तो प्रॉब्लम उन्हें चाहिए हटाने का था बस।
गुलशन, आप आप बार बार बोल रहे हैं कि अर्चना की गलती नहीं, लेकिन अर्चना ने घर के अंदर दो तीन बार खुद कबूल किया कि गलती तो वो कर बैठी है।
तो गलती तो हर गलती तो सबने करी है, सब कौन ऐसा वहां पर है कि कोई गलती नहीं कर रहा है। गलती, वो गलती का मतलब थोड़ा बहुत तो गलती होएगी ऑफ कोर्स। वहां पे बिग बॉस में गए हो तो आप वहां पे लड़ाई झगड़ा तो होएगा, बिना लड़ाई झगड़ा नहीं करोगे तो कौन देखेगा।
हम्म हम्म।
जब वहां तक थोड़ा तो रहेगा ही रहेगा। पर एक लड़ाई झगड़ा अपनी जगह है, क्योंकि लड़ाई झगड़ा तो बहन की गोरी से लड़ाई हुई थी, फिर भी अभी देखो अच्छे से बात हो रही नहीं हो रही। तो ऐसा तो नहीं है ना कि भाई हाँ झगड़ा हो गया बस वो कर दो। पर इनका गुरु इनका क्या है, ऐसे कर रहे हैं जैसे बस नहीं है हम ना, अपना अलग ही है बस हिसाब। तो ये गलत है। ये चीज देखने को मिल रही है तो बहुत मतलब ऐसा दिख रहा है कि हाँ बहुत अनफेयर दिख रहा है, साफ दिख रहा है, ये मेरे को नहीं दिख रहा है, ये सबको दिख रहा होगा, जनता को दिख रहा है जो भी बिग बॉस देख रही है। और जैसे हम देख रहे हैं तो सब जनता यही बोल रही है।
सोशल मीडिया पे एक और चीज लोग डिस्कस कर रहे हैं कि आज के एपिसोड से नुकसान किसको ज्यादा हुआ, शिव को या अर्चना को?
शिव को क्या नुकसान होगा? इनको तो निकालने की खुशी है, उनको तो खुशी है। वो तो खुशी खुशी मन, मना रहे हैं, उनके चेहरों पे दिख रहे हैं कि हाँ भाई उन्होंने पता नहीं क्या मुकाम हासिल कर लिया है, क्या कर लिया, बहुत मतलब अच्छा काम कर दिया उन्होंने, तो वो तो सबके चेहरों पे दिख गई है।
हम्म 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 हम्म।
तो ये
आखिर में आपको क्या उम्मीद है?
अभी कुछ पता नहीं, कह ही नहीं सकते क्योंकि हमें भी मालूम नहीं है कि क्या होगा क्या नहीं होगा। बस मानना यह है कि बस उन्हें वापस बुलाना चाहिए। जी मेरे सलमान सर।
पार्टी ऑफिस से कोई फोन वोन आया जिस पार्टी के लिए लड़ी अर्चना?
जी नहीं। <laughs> जी नहीं, अभी कुछ ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म हम्म हम्म। ठीक है आपको।
बट मेरा मानना है उन्होंने सही किया है, उन्होंने कुछ गलत नहीं किया, मेरा मानना तो ये है।
अच्छा, आपको ये लगता है उन्होंने सही किया?
जी। और फिर भी उन्होंने माफी मांगी है तो उन्होंने बहुत मतलब ये ना चा, उन्होंने मतलब माफी का वो नहीं था है, बट उन्होंने फिर भी बहुत माफी मांगी है, इतनी माफी मांगी थी, बहुत ज्यादा हाथ जोड़ के बहुत माफी की थी।
हम्म। कह भी रही थी मैं तेरे पैर पड़ती हूँ, मेरे मम्मी पापा।
तो ये हाँ जी जी।
मुझे लगता है कि अर्चना को उस लेवल पे जाके माफी नहीं मांगनी चाहिए थी फिर।
और उन्होंने उन्होंने दिल से दिल से ये भी नहीं कि बनावटी फेक है, उनके चेहरे पे अलग ही दिख रहा था, उन्होंने दिल से कर रहे थे, माफी मांग रहे थे, फिर भी उन्होंने कदर नहीं करी उस माफी की। कोई भी ऐसा वो, वो नहीं था जिस जो मतलब रिस्पेक्ट के काबिल है कि हाँ उन्होंने थोड़ा सा भी उनमें इस- इंसानियत है, तो वो इनमें इंसानियत नहीं मान सकते।
हम्म हम्म हम्म। आपको इस पूरे इंसिडेंट में कहीं पर भी लगा कि आपकी बहन की कोई भी गलती थी, वो उसे वो नहीं करना चाहिए था, आपको कुछ भी ऐसा लगा कहीं पर भी कि ये चीज उसे नहीं करनी चाहिए थी?
जी नहीं, ऐसा तो नहीं है कि मुझे ऐसा कुछ नहीं लग रहा कि गलती का करी है कुछ ऐसा, क्योंकि गलती का सीन नहीं था। आप देखो कुछ देखोगे ना तो सीन है ही था ही नहीं गलती का। उन्होंने फिर भी कर, कर रही थी कंट्रोल, बार बार मौका भी दिया था। शिव को बार बार बोली कि तू क्यों उलझ रहा है हैं तू क्यों आ रहा है। वो जब चढ़ा ही जा रहा चढ़ा जा रहा तो कितना ऑफ कोर्स कंट्रोल कितना करेगा बंदा।
हम्म हम्म।
हम्म।
चलिए, थैंक यू गुलशन हमारे साथ बात करने के लिए। लेट्स सी कि कल वीकेंड का वार में क्या होता है। मुझे लगता है संडे तक पता चल जाएगा, कल ही पता चल जाएगा कि अर्चना वापस आती है या फिर घर आती है।
जी जी।
Thank you, take care.
Thank you so much. Thank you so much.
Thanks thanks. Thank you Gulshan. कुछ भी अगर आपको कोई बात हो अर्चना से बताइएगा ना।
Thank you ma'am. Ji ma'am. Thank you so much.
ठीक है, थैंक्स। हाँ, या थैंक्स, बाय।
Thank you.